नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं RJ NEWS और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है Talk Show With Pratima में, जहां आज हम बात करेंगे Bollywood में सलमान खान की आने वाली फिल्म कभी ईद कभी दिवाली के बारे में। Bollywood में इन दिनों कई फिल्में रिलीज़ हो रही है तो कुछ की रिलीज़ डेट जारी की जा रही है। इस बीच सलमान खान की फिल्म कभी ईद कभी दिवाली भी काफ़ी समय से चर्चा में है। कभी इस फिल्म की स्टार कास्ट को बदला जाता है तो कभी इस फिल्म का टाइटल पर सवाल खड़े होने लगते हैं। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है। सलमान खान की फिल्म कभी ईद कभी दिवाली के टाइटल को मेकर्स ने बदलने का विचार कर लिया है। ये फिल्म सलमान खान के होम प्रोडक्शन की है। वहीं दर्शक भी Bollywood के भाईजान यानी सलमान खान की इस फिल्म को देखने के लिए बेकरार हैं। इसके पहले फिल्म की कास्टिंग में आयुष शर्मा और जहीर इकबाल को बाहर करने की खबरें आई थी। अब कभी ईद कभी दिवाली का टाइटल बदलकर भाईजान कर दिया गया। रिपोर्ट के मुताबिक कभी ईद कभी दिवाली का नाम पहले की तरह भाईजान कर दिया गया है। दरअसल अब इस फिल्म को सलमान खान ही प्रोड्यूस कर रहे हैं। इसके पहले सलमान के दोस्त और प्रोड्यूसर साजिद नाडियावाल कर रहे थे। फिल्म की शूटिंग के लिए सलमान खान पिछले दिन ही मुंबई से हैदराबाद रवाना हो गए। यहाँ उनका 25 दिन का शेड्यूल है। फिल्म में उनके साथ उनकी बहन अर्पिता खान के पति आयुष शर्मा नजर आने वाले थे, मगर लेटेस्ट अपडेट के मुताबिक जीजा साले की यह जोड़ी फिल्म के साथ नजर नहीं आएगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आयुष शर्मा और सलमान खान पहली बार फिल्म अंतिम द फाइनल ट्रुथ में एक साथ नजर आए थे और अब दोनों दूसरी बार स्क्रीनिंग शेयर करने वाले थे, लेकिन अब ऐसा नहीं हो रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सलमान के बहनोई आयुष शर्मा ने फिल्म से किनारा कर लिया है। आयुष फिल्म की शूटिंग शुरू कर चुके थे, लेकिन कहा जा रहा है कि आयुष शर्मा और एसके के बीच किसी मुद्दे को लेकर बात बढ़ जाने की वजह से ऐसा कदम उठाया गया है। शूटिंग हाल ही में शुरू हुई है। शूटिंग शुरू होने के बाद से ही फिल्म में कई बदलाव हो रहे हैं। कभी ईद कभी दिवाली में सलमान खान के अलावा पूजा हेगड़े, राघव जुयाल और तेलुगु एक्टर वेंकटेश दग्गुबती नजर आएंगे। फिल्म का सेट मुंबई के विले पार्ले में बनाया गया है। तो अब तक के लिए बस इतना ही। और भी खबरों के लिए जुड़े रहिए RJ NEWS के साथ।